हेलो असामलेकुम कैसे हैं भाई सब लोग ठीक ठाक मज़े में आपका भाई एक तफ़ाप फिर हाजिर एक न्यूऊ मैच के साथ एक न्यूऊ एपिसोड के साथ आज का मैच जो हम केलने जा रहे हैं वो है इंडिया वर्सिस बंगलादेश जैसे कि आपको पता है इंडिया औ यार अगर आपको मेरी वीडियोज पसंद आती है तो भाई उसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भाई करके जरूर चाया करो एनिवेज मैच है जी हमारा डाका के अंदर T20 मैच है क्योंकि हम 50 ओमर्स का मैच नहीं खेलेंगे उससे यह होता है कि मैच बहुत लंबा हो सबसे पहले तो हम सुनेंगे कोमी तर आने यह हैं जी बंगलादेश की टीम और भी आने लगे हैं हमारे शहजादे यह रहे इंडियन प्लेइंग 11 शेकरदवन वंडे में वापिस आये हैं मैंने कोशी ही किया है कि जो प्लेइंग 11 है वही खलाओं जो खेलेगा लेकिन फोड़ा बहुत उपर निचे हो सकता है क्योंकि मैं पहले विडियो रिकार्ड कर रहा हूं विकेड तो यहां पे देखने में प्योर बैटिंग विकेड लग रही है तो हम कुशिश करेंगे पहले बैटिंग करने के 20 Overs में अच्छा खासा ठकाई करें इनकी बंगलादेश की टीम की कोई 200 डाइसो रन पना दे मज़ा आएगा तास पे बैटिंड करता है अगर अब टास हार गे तो पहले बॉलिंग करनी पड़ेगी मगनादेश वन दा टास I think batting decide करेंगे देखे क्या करते हैं bet ही क्योंके batting विकल लग रही थी pure batting विकल लग रही थी तो जहरी बात है उन्होंने batting ही decide करने और ये आगे है मेदान में यहां पर तीसरी बॉल उम्रान मलिक करेंगे अपने ओवर की यह आए उम्रान मलिक और यह लगा पहला चोका देखना पड़ेगा यह फोरंस होगे यह नहीं यह हो गए है जी फोरंस यहां लग गया है जी पहला चोका आखरी बॉल मौमसराज की अपने फिर्स्ट ओवर की बग्रादेश 11 पे कोई आउट नहीं यहां पे और यह खेल दी शार्ट गैप में और यह मिले है फोर रंस यहां पे यासिर अली को बहुत यह अच्छी कवर ड्राइब और यहां लिए है फोर रंस री प्ले में देखेंगे फोर रंस यह गैप में कवर ड्राइब बहुत यची शार्ट के लिए और यह मिले फोर रंस थर्ड बॉल करेंगे यहां पे और यह गेंद को उठा दिया यहां पे लिटन डास ने और यह मिले है जिक्स रंस पहला च्छका बंगलादेश की लिंग का यहां पर आया है और अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रही है तो बाई वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किये बिना आपने नहीं जाना बहुत ही खुबसर चिक्का यहां पे और सामने है लिटन डास गैप में खेलेगी कोशिश और यह बहुत इच्छी शार्ट गैप में देखना पड़ेगा यह मिले है फोर रंस यह होगे फोर रंस यह मिले है जी फोर रंस यहां पे बहुत इच्छी शार्ट और यह मिले फोर रंस लास्ट बॉल है मुरान मलिक की अपने उवर की क्लिटन डास है सामने और एज लगा और एज लगने के बाद फिर फोर रन्स फिर फोर रन्स एज लगने के बाद यहां पे फिर फोर रन्स लगे हैं और यह गेन को उठा दिया और यहां मिले है यासर अली को फोर रंस, यासर अली भी किसी से कम नहीं, बहुत इच्छी बैटिंग करते हैं यासर अली यहां पर कैप्टन काफी बरॉसा कर रहे हैं मुरान मली के उपर और ये गेन को उठा दिया और यहां फिर से मिले है फोर रंस यासर अली के बैट से बहुत अच्छी बैटिंग करते हुए यासर अली यहां पर अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो बाई चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक किये भी ना आपने नहीं जाना और ये एज लगने के बाद फोर रंस अच्छी डिलिवरी थी लेकिन यहां पर लगी रहे यासर अली एज लगने के बाद कीपर से निकलती हुई फोर रंस की तरफ यासर अली बहुत एच्छी और सेंसिबल बैट हम पर उम्रान मली की फॉर्थ बॉल शाठ्धी डिलिवरी तुबारासे और ये फिर गैप में शाड्ध ये मिले है फोर रंस बग तु बग फॉर लगाए हैं यहां पर यासर अली ने व्मरान मलीक फिट बॉल करेंगे एपने उवर की और सामना कर रहे है यासिर अली और फिर गैब और यह बहुत проблем Song यहाँ कवर डॉड्राइव पे बहुत अचा कैच लिया है पहली विकेट गिरी है भंगलादैश की और पहली विकेट ही ली है व्मरान मलीक ने उम्रान मलिक यह ब्यूटी उम्रान मलिक यहाँ पहली विकिट और कैज पकड़ा है रोही शर्माने बहुत ही जबरदस्त अच्छी सेंसिबल यहाँ बैटिंग करते होगे अच्छी और सेंसिबल बैटिंग यहाँ पर करते होगे बंगलादेश के तरफ से दो रन तो बनेंगे दो रन तो बन जाएंगे वह हूँ देखना पड़ेगा हमالा मांवला हो सकता यह यह हो सकता है यह हो गाज़ा यह- टास यहा पे हो गाज़ा ऐसा लग रहा था करें जैसे दोर रस यहाब बन जाएंगे लेकिन और ये शार्ड ओफ साइड पे खेली है और ये लगे है फोर रंस और ये कवर ड्राइब पे मारा है चोका एक्षर पर टेल आगे है यहां पे बॉलिंग करने के लिए एक्षर पर टेल और सामने है शकेबुल हसन ये शकेबुल हसन ने बॉल को उठाया देखना पड़ेगा ये फोर रंस यहां पहली बॉल पर ही लगा है चोकाश एक्षर पर टेल को बहुत ही अच्छी बैटिंग यहां पे शकेबुल हसन की बाहिर निकल का खेली है शौट यहां पे मॉमर मिटू ने बहुत ही अच्छी शौट क्रीज से बाहिर निकल के मा रहा है यहां पे शिका एक्षर पर टेल को बहुत यह अच्छा शिका लगाए है अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रही है तो बाइस को लाइक और चैटर को सब्स्राइब किये बिना आपने नहीं जाना अक्षर परटेल की ओ अक्षर परटेल का अच्छा कमबैक यहां पे और यहां दे दिया है आउट अक्षर परटेल को मिली है विकिट चिका खाने के बाद अक्षर परटेल यहां पे किया है आउट मुहमंद मिठुन को देखना पड़ेगा कि ये रिव्यू लेते हैं या नहीं और ये रिव्यू ले लिया है यहां बगनादेश ने रिव्यू कर लिया है देखना पड़ेगा कि ये आउट है या नहीं मुझे तो नट आउट लाग रहा है अच्छा रिवीई है यहां पे एज पहले देखना पड़ेगा एज हुआ या नहीं एज नहीं हुआ स्निक को यार एक दम से ही वीड चलिगी नहीं हुआ एज नहीं हुआ अब देखना पड़ेगा कि यह आउट है या नहीं मुझे तो औफसाइड पर लग रहा है औफसाइड पर ही लग रहा है बौल मुझे औफसाइड पर जाती लग रही है और इसलिग मगेंड डिशेजन आउट देखना पड़ेगा यहा नहीं इन-لाइं है पिछ इन-लाइं है अंपाइर स्काल है ॉर यह आउट है और ये विकेड भी इंपायर स्काल है ये आउट है ये जाना पड़ेगा यहाँ पे मौहमबन विक्षन को जाना पड़ेगा बहुत यच्छी यहाँ स्पीन की तरफ से बॉलिंग देखने को मिल रही है जेजा करेंगे ओवर इशकेबुलहसन निकल के खेली आई यहाँ पे शार्ट और देखना पड़ेगा ये बॉल हुए है कैच यहाँ पे इशकेबुलहसन यहाँ पे हो गए आउट जेजा की बॉल पे बहुत यच्छी बॉल और बहुत यच्छा कैच यहाँ पे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो बाई इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना आपने नहीं जाना जबर दस कैच यहाँ पे मुहमद अल्ला का टोटल बीट किया यहाँ पे और ये बाहर निकल के खेली है श्चार लेकिन बहुत यच्छी बहुत यच्छा चोका लगा है यहाँ पे मुहमद अल्ला आखरी बाल फेस करेंगे जजजा की यहाँ पे और ये एज लगा और ये एज लगा और ये मिले है फोरंस बहुत यच्छी बालिंग लेकिन यहाँ लकी रहे है मौहमदुला एज लगने के बाद यहाँ पे लगा है चोका कैच नहीं पकड़ा गया रिशिप पंट से और ओ ये कैच हुआ यहाँ पे यहाँ पे सुरिया कुमार यादिव बनने की कोशिश यहाँ पे लेकिन बहुत ही अच्छा रिशिप पंट का कैच कोई भी सुरिया कुमार यादिव नहीं बन सकता नूरल हसन यहाँ पे हुए है आउट और विकेड़ यहाँ अक्षर पटेल ने और यह बोल्ड कर दिया यह बोल्ड कर दिया मौहमदुला को जजेजा ने बोल्ड कर दिया बहुत यह अच्छी बॉलिंग यहाँ पे और अगर आपको यह विकेड़ पसंद आए तो बाई वीडियो को लाइक और चैनल कर सब्सक्राइब किये बिना आपने नहीं जाना बहुत यह अच्छा बॉल्ड यहाँ पे मौहमदुला को सेकिंड बॉल और यह उठा दिया यहाँ पे लेक्स साइड के उपर और यह मिले है फोर रंस यह मिले है फोर रंस सेकिंड बॉल करेंगे अपने ओवर की अफीफ हसैन को सॉरी मसद्दक हसैन को और यह लेक्स साइड पे खेला है गैप में और ये मिले है फोर रंज यहां पे यहां फोर रंज लगाए है मुसद्दक हुसैन ने इसी चीज़ की ज़रुत है बगलादेश की टीम को तर्ड बॉल और यह और यह आउट और यह हुए है आउट बहुत यह ची बॉल थी यहां पे शार्द रठाकुर्पी यार यह रिव्यू करते हैं यार नहीं नहीं रिव्यू नहीं लेंगे बहुत यह चा कैच और बहुत यह ची बॉल यहां पे नहीं कोई बॉंडरी नहीं आएगी यहां पे सिर्फ एक रं ही मिल पाएगा दूसरा अंबी लेने की कोशिश यहां पे लेकिन रन आउट यहां पे हुए है रन आउट और बहुत इच्छा रन आउड यहां पे इंडिया की तरफ से इंडिया के ओपनर यहां पे आते हुए वस बॉल फेस करेंगे रोही शर्मा ताशकिन अहमत की और यह खेल दिया हवा में और यह केड ड्रॉप यहां लकी रहे है जी रोही शर्मा पहली बॉल पे ही उन्होंने खेली शाट और यह मिले दो रन रोही शर्मा फेस करेंगे ताशकिन अहमत को यहां पे अगेन शाट खेली है रोही शर्मा ने लेकिन यहां पे मौका नहीं दिया फिल्डर ने और यहां ले लिया है कैच पहली विकेड यहां पे इंडिया की गिर गई है रोही शर्मा की रोही शर्मा यहां पे हो गए है आउट पहली बॉल पे ही कैड रॉप हुआ था लेकिन सेकंड बॉल पे गैप में खेला है विरात ने यहां पे और मिले हैं फोर रंस बहुत इच्छी शाट कवर के उपर और फोर रंस यहां पे अच्छी गैप शॉट खेलना जा हैं विरात खुली मोहमद सैफुद्दीन आगे हैं यहां पे बॉलिंग करने के लिए पहला और करेंगे मोहमद सैफुद्दीन और सामने करेंगे शेकर दावन ओफ साइड पे ये गैप में खेला है और ये मिले हैं फोर रंस यह एज लगा और ये लगे हैं फोर रंस अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो बाई जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे ताशकी नहमद आये है अपना और करवाने के लिए यहां पे विराद खोली करेंगे सामना थर्ड ओवर और ये उथाके खेल दिया यहां पे विराद खोली ने खेल दिया उथाके और ये 4 runs का इशाराव एंपार का वी प्ले में देखेंगे हम दुबारा से उठा के खेला है ऑफ साइड पे और ये मिले है 4 runs वेरात खोली को सामना करेंगे ताच की नेहमद का और ये ऑफ साइड पे केली इची शाट और ये तो 4 runs मिलेंगे ही मिलेंगे four runs यहां देखना प्रॉन्स यहां और यह मिलेंगे four runs यहां फोर रंस यह खेल दिया हवा में और यह देखना पड़ेगा four runs यहां पर खेले हैं विराद्खोली बहुत इच्छी शाट विराद खोल लेगी यहां पे, बहुत ही नाइस शाट, विराद खोली, गॉड ओफ क्रिकेट, और यह खेल दिया हवा में, देखना पड़ेगा, यह चोका है यह नहीं, और यह हो गया है, चोका, फोर रंस, फोर रंस लगे हैं यहां पे, बहुत इच् विराद खोली के बैट से, फोर रंस मिले हैं यहां पे, वाही निकल के खेली है, यह स्ट्रेट पे शाट, और यह देखना पड़ेगा, के चोका है, चोका, बहुत ही अच्छी शाट, बहुत ही अच्छी शाट, यहां पे विराद खोली की, यार, क्लासिकल शाट खेली है, जब्रत शाट वोर रंस यहां पर शेकर dear, One करेंके सामना शेकेबुलहसन , और यह उठा के खेली शाट यह मिले फोर फिर एकोशिछ लेकिन कैच पकड़ने में नाकाम रहे फिर वार रंस यहां पर कैच पकरने की कोशिच थी लेकिन नाकाम शेकरदवन के भी यहाँ पे अच्छी बैटिंग शेकरदवन को बाहर निकल के खेलने की कोशिश थी लेकिन यहाँ पे हुए है आउट यहाँ पे टाइम नहीं कर पाए शेकरदवन और यहाँ पे शेकरदवन ने किया है आउट बहुत यच्छी विकर्डी है शकेबुलसन ने शेकर दवन भी बाहर निकल के मानने की कोशिश दी लेकिन नाकाम रहे और ये हो गए हाउट सामना करेंगे पर रात खोली आठवे ओवर की आखरी बॉल है यहां पर शकेबुलसन करवाएंगे और ये खेली है ओफसाइड पे लेकिन वन रन ही आपाएगा बस दूसरा रन भी लेने की कोशिश यहां पे और ये होगे रान आउट देखना पड़ेगा को नाट हुआ है मुझे तो लग रहा है के अल राहूल हो गए है रान आउट यहां पे बहुत ही अच्छी यहां पे फिल्डिंग पगणा देश की तरफ से और ये रान आउट कर दिया उन्होंने के अल राहूल को के अल राहूल यहां मौहमदुला बाहिर निकल गए यहां पे खेली है शाट वरात खोली ने और ये मिले है फॉरंस यह मिले है फॉरंस बहुत इच्छी शाट वरात खोली के निकल के खीली है शाट ओफ साइड पे और ये मिले है फॉरंस के बॉलस अद्वा है यहां पे और करवाने के लिए ऐ प्यक्तियों फॉर्पल करेंगे वरात खोली और यह लगा है चेज्ज और देखना पड़े ये वीडियो पसंद आई है तो बाए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को LIKE आपनी ज़रूर करना है वराथ Kholy आखरी बाल फेस करेंगे दसेंभार की और ये निकलके माँआँ है चिका और ये चिका माँआ यहां पे वराथ 박خोली ने जबरदास विरात खोली की शाट वाहिर निकल के वह इच्छी शाट यहाँ पर शिक्स रंस के लिए मार दिया चिका और यह निकली है वाहिर के बैट ओ सॉरी एज लगने के बाद कीपर से मिस्फिल्ड हुई है और यह लगा है चोका रण चोका रणी फोर रंस और यहां पर विरात खोली की हुई है फिफ्टी बहुत ही जबरदस बैटिंग कते हुए विरात खोली यहां पर कॉट शाट यहां बहुत यची ऐसा यहर की और यह मिले फोर रंस बहुत यची कॉट शाट यहां मिले फोर रंस और ये खेल दिया है हवा के अंदर और ये 6 रंस के लिए S-H-E-R का ये लगा है चिका बहुत इच्छी शॉट कवर पे खेली है 6 रंस के लिए बॉल करेंगे पर आद खोली को और ये देखना पड़ेगा आउट है या नहीं अच्छी यहां पे कीपर की अपील और ये होगे LBW विरात खोली यहां पे या विरात खोली रिवियू करेंगे या नहीं देखना पड़ेगा विरात खोली आइटिंग रिवियू करेंगे विरात खोली विरात खोली नहीं यहां कर लिया है रिवियू No ball का कोई sign नहीं है यहाँ पर Edge लगा है या नहीं यह दिखना पड़ेगा अब दिखना पड़ेगा यहाँ पर सही से नज़र आएगा Edge हुआ है या या नहीं मुझे लग रहा है Edge नहीं हुआ और यह मुझे out भी लग रहे हैं वरात खुली यहाँ पर और इनल डिसीजन है जी आउट और ये एंपाइर काल विकर्ट हीटिंग और ये हो गया है आउट अगर आपको ये विकर्ट पसंद आई है तो भाई विडियो को लाइक और चैनल का सुब्सक्राइब करना है विरात खोली यहां बहुत इच्छी बैटिंग करने के बाद पवील में वापस जाते हुए मुसद्दक हुसैना है यहावर करवाने के लिए सामने है रश्चपट ये स्वीप के लिए शाट गैप में के लिए ये शाट और ये फोरंस ये मिलेंगे फोरंस अच्छी श्यूफ श्यूफ शार ही है यहां पे रश्यप पर्ट फेज करेंगे मुसद्दक हुसैन को बाहिर निकले खेली आ ऐफ साइट पे शाट और ये सिक्स र्स ये यहां पर लगए हैं जी स्क्स रनस बहुत इच्छी शाट यहां पे रश्यप पर रश्यप और नि के लिए जाती हुई यहां पे बोल्ड कर दिया मुसद्दक हुसेन ने बहुत इची बॉल पे किया है बोल्ड समझ नहीं पाए रेशव पेंड ऐसा यह रागे हैं सामने मौहमद उल्ला कर रहे हैं यहां बालिंग बाहि निकल कर यहां खेली है और यह हो गए कैच यहां पे एस आईयर भी हो गए आउट मौहमद उल्ला की बाल पे बाहि निकल कर खेलने की कोशिश थी इत्री से दिकल कर खेला शॉट बॉंडरी को नहीं पार कर सकी और अच्छा कैच वहां पे बहुत इच्छा कैच बिंदर जजजजा की अक्षर पटेल और यह खेली है गैप में शाड और यह मिले फॉर रंस और यहां पे इंडिया ने जीत लिया है पहला वन डे मैच इंडिया ने यह पहला मैच जीत लिया है फॉर विकेट्स के इंडिया वन डाइ फॉर विकेट्स इंडिया ने यह मैच जीत लिया है फॉर विकेट्स से यहां पे एनिवेज अगर आपको यह वीडियो पसंद आएट तो बैट चैनल को like और वीडियो को sorry चैनल को subscribe और वीडियो को like आप आपने जरूर करना है और आपने अपना देर सा ख्याल रखना है मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई अलाफीस